Hello everyone, you are watching YouTube channel online education. आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के बीच जानकारी प्रस्तुत कर रहा हूं GB Pant memorial government college Rampur Bushahr, जो स्थित है डिस्ट्रिक्ट शिमला में। ये जो है इसका फ़ोन नंबर है इस कॉलेज का। तो इस लेक्चर के माध्यम से मैं आप लोगों के बीच GB Pant memorial government college Rampur Bushahr में जो अंडर ग्रेजुएशन की एडमिशन है, बीए बीएससी बीकॉम की एडमिशन है और साथ ही MA MSc MCom की भी यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज़ जो है PG कोर्सेज़ रन किए जा रहे हैं, उनकी एडमिशन कब होगी, ठीक है, क्या उसका प्रोसेस रहेगा, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो ये जो लेक्चर है डेडिकेटेड है PG कोर्सेज़, खासकर जो पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज़ है जीबी पंत मेमोरियल कॉलेज में। पहली बात तो मैं आपको ये क्लियर कर देना चाहता हूँ, अभी जीबी पंत मेमोरियल कॉलेज में पीजी के लिए एडमिशन स्टार्ट नहीं हुए हैं, ठीक है। तो पीजी के लिए जो है थोड़े ही टाइम में एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगी। जैसे कुछ कॉलेजेस में एडमिशन की प्रक्रिया पोस्ट ग्रेजुएशन कॉलेज में MA MSc MCom के लिए प्रारंभ की है, जिसमें जो है गवर्नमेंट कॉलेज मंडी ने ऑनलाइन आवेदन मांगे हैं। इसके अलावा मैंने और कॉलेजेस के बारे में, गवर्नमेंट कॉलेज हमीरपुर है, MCM DAV college Kangra है, ठीक है, दूसरे कॉलेज के बारे में मैंने वीडियो लेक्चर बनाए हैं, तो वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन से आप वो देख सकते हैं। तो ये वीडियो डेडिकेटेड है यूजी और पीजी के लिए। तो सबसे पहले मैं जानकारी आपको दूंगा इस कॉलेज में GB Pant memorial college Rampur Bushahr में जो पीजी के कोर्सेज, पोस्ट ग्रेजुएशन के कोर्सेज रन किए जा रहे हैं। नोट, ये मैं फिर से कह रहा हूँ, अभी यहाँ पर एमए की एडमिशन शुरू नहीं हुई है। जैसे ही एडमिशन शुरू होगी आपको मेरे चैनल के माध्यम से अपडेट मिल जाएगा। तो ये पीजी कोर्सेज है यहाँ पर इस कॉलेज में एमए इंग्लिश आप कर सकते हैं यदि हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में अगर आपका नंबर नहीं पड़ सकता है, यदि आप रामपुर से बिलोंग करते हैं और घर के पास पढ़ाई करना चाहते हैं। फीस स्ट्रक्चर भी मैं आपको बताऊंगा। तो एमए इंग्लिश की यहाँ पर 40 सीट्स है, एमए हिंदी अगर आप करना चाहते हैं तो 40 सीट्स है यहाँ पर। इसके अलावा कॉमर्स की जो है 40 सीट्स है। ये सारी की सारी सब्सिडाइज सीट्स है और जो है इनमें जो सिलेक्शन होगा वो एचपीयू का जो एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट किया गया है एचपी यूनिवर्सिटी ने, उसकी मेरिट लिस्ट पे, अर्थात जितने लोग यहाँ पर इन सीट्स के लिए अप्लाई करेंगे उनकी एचपीयू के एंट्रेंस के स्कोर पर जो है एक मेरिट लिस्ट बनाएगी कॉलेज लेवल पर। इसकी सारी प्रक्रिया कॉलेज ही करेगा। एडमिशन फॉर्म कॉलेज की वेबसाइट पर ओपन होगा, ठीक है, ऑफलाइन होगा ऑनलाइन होगा, वो मैं आपको समय के साथ बता दूंगा। आपने अप्लाई करना है, मान लो आपने एमए हिंदी के लिए अप्लाई किया, 40 सीट्स है, तो 40 सीट्स के लिए अगर 120 बच्चों ने अप्लाई किया होगा तो 120 बच्चों में जो उनकी एचपीयू की मेरिट लिस्ट होगी उसके आधार पर चयन किया जाएगा।
इसके अलावा अगर आप एम कॉम कॉमर्स में करना चाहते हैं तो 40 सीट्स अवेलेबल है यहाँ पर। एम कॉम इकोनॉमिक्स में करना चाहते हैं 40 सीट्स अवेलेबल है। हिस्ट्री में यहाँ पर 40 सीट्स अवेलेबल है। पॉलिटिकल साइंस अगर आप करना चाहते हैं एम ए पॉलिटिकल साइंस तो 40 सीट्स अवेलेबल है। एम ए सोशोलॉजी जो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के बाद यहाँ पर जो है एम ए सोशोलॉजी में 40 सीट्स यहाँ पर है। M A mathematics, M S C mathematics करना चाहते हैं 20 seats. M S C chemistry available है यहाँ पर 20 सीट्स के साथ। एम एस सी बॉटनी है, एम एस सी जूलॉजी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। M A M S C geography आपको मिल जाएगी यहाँ पर 20 सीट्स के साथ और एम एस सी फिजिक्स की यहाँ पर 20 सीट्स है। तो इन सभी पीजी कोर्सेज के लिए M A, M S C, M com के कोर्सेज के लिए आवेदन प्रक्रिया जब भी प्रारंभ होगी, प्रवेश प्रक्रिया जब भी प्रारंभ होगी आपको चैनल पर मिल जाएगी। इस लेक्चर का माध्यम जो है, इस लेक्चर का उद्देश्य सिर्फ आपको जानकारी देना था कि इस कॉलेज में भी इतनी पीजी की सीट्स है और आप यहाँ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थी जो है बात जो है पीजी की। और जो फीस, फीस के बारे में बहुत सारे बच्चे पूछते रहते हैं कि पीजी कॉलेजेस में फ़ीस का क्या स्ट्रक्चर रहता है, ठीक है। जितने भी हिमाचल के पीजी कॉलेजेस हैं उनमें सेम सेम एडमिशन रहेगी, ठीक है, सेम सेम एडमिशन उनके लिए रहने वाली है। तो ये कुछ फीस का स्ट्रक्चर है बॉयज़ गर्ल्स के लिए। एचपी यूनिवर्सिटी की तरह ही फीस होती है, लेकिन कुछ कॉलेजेस में पीटीए फंड थोड़ा एक्स्ट्रा लिया जाता है और प्राइवेट कॉलेजेस में थोड़ी एक्स्ट्रा। तो ये गवर्नमेंट कॉलेज है, इसमें आपके पास जो फीस है वो इस तरीके से रहेगी बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए। या फिर से देख सकते हैं फीस और फंड्स जो है इस तरीके से पर एनुम आपको रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा जो पीजी कोर्सेज में जो एडमिशन होगा उसका जो क्राइटेरिया है ये मैंने आपको बता दिया। PG courses MA, MSc, MCom में जो सिलेक्शन होगा वो मेरिट बेस होगा और एचपीयू एंट्रेंस टेस्ट की जो मेरिट है, जितने बच्चों ने अप्लाई किया होगा उनको जो है मेरिट वाइज जो है सिलेक्ट किया जाएगा और इसका सारा प्रोसेस जो है कॉलेज के द्वारा किया जाएगा। तो ये तो रही बात पीजी जो है आवेदन की, ठीक है। इसके अलावा आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इनको, कॉन्टैक्ट नंबर मैंने आपको दिया है इसमें, ठीक है। आप कांटेक्ट कर सकते हैं इनको इस नंबर पर अगर आपने पीजी जो है आवेदन पोस्ट ग्रेजुएशन के संदर्भ में अगर आपने कोई भी जानकारी लेनी है तो आप GB Pant memorial college Rampur Bushahr Shimla को कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा इस कॉलेज में यूजी के कोर्सेज़ के लिए एडमिशन स्टार्ट हो गई है, जैसे कि दूसरे कॉलेजेस में हुई है हिमाचल की। तो 10 जुलाई से आप यूजी बीए बीएससी बीकॉम अगर आप इस कॉलेज से करना चाहते हैं जीबी पंत मेमोरियल कॉलेज रामपुर से, या इसके अलावा बी वॉक या बीसीए करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एनरोलमेंट कर सकते हैं। उसके लिए मैंने वेबसाइट जो है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, या ये इनकी वेबसाइट है। तो अगर आप यहाँ से करना चाहते हैं तो M A B A B S C B com तो आप कर सकते हैं। इसके अलावा जो है कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको दिया है, ये इनकी मेल आईडी है। तो जो सेशन है इनका B A B S C B com के लिए, ठीक है, मैं कह रहा हूँ फिर से B A B S C B com के लिए आप 10 तारीख से कॉलेज में जाकर प्रोस्पेक्टस ले सकते हैं या ऑनलाइन आप देख सकते हैं, ठीक है। तो प्रोस्पेक्टस लेकर आपने 20 तारीख तक फिल करने हैं, 21 तारीख को ये फर्स्ट मेरिट लिस्ट डिस्प्ले कर देंगे।
और जो आपके पास फ़ीस को डिपॉजिट करने की डेट्स है फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर के लिए वो बाईस सात हज़ार। तो B A B S C roll on admission second year और थर्ड ईयर के लिए जो है दस से बीस तक है यहाँ पर। अगर आप तो सेकेंड ईयर के छात्र है इसी कॉलेज में तो आप जो है क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं सेकेंड और थर्ड ईयर। तो ये जो है आपको टेंटेटिव डेट्स बताई गई है। इसके अलावा इस कॉलेज में जो है कुछ एक प्रोफेशनल कॉलेज कोर्सेज भी है। B A B S C B com के लिए जो आपको डॉक्यूमेंट्स ज़रूरी है, अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं, आपको self attested copy of tenth certificate होनी चाहिए, plus two original copy of character certificate जो आपको स्कूल ने इशू किया है। इसके अलावा जो है category certificate S C S T, और अगर आपका गैप है स्टडी के बीच में तो एफिडेविट गैप जो है एस डी एम सी आपके पास होना चाहिए। सिंगल गर्ल चाइल्ड के लिए आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से सिंगल गर्ल चाइल्ड अगर आप एडमिशन ले रहे हैं। इसके अलावा अगर लड़कियों के लिए Himachali bonafide certificate claiming I R D P, ex serviceman, board of ex document certificate achievement in sports and culture, application coming forward and H P university. ठीक है, तो जीबी पंत मेमोरियल कॉलेज इनका ये जो है न्यू ऑनलाइन इनका बी ए बी एस सी के लिए इनका जो शेड्यूल है वो ऑनलाइन है। इसका लिंक आपको वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो न्यू रजिस्टर पर आपने न्यू यूज़र पर जाके करना है। जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो आपने लॉगिन करना और फिर आपने जो है क्या करना है, फॉर्म फिल करना है। तो ये कहा गया है कि हर आवेदक अपने स्मार्टफोन से भी आसानी से इस फॉर्म को फिल कर सकता है। फ़ोन से फ़ोटो क्लिक करके दस्तावेज़ अपलोड किए जा सकते हैं और सभी आवेदकों को प्रोस्पेक्टस पढ़ने के बाद ही लैपटॉप पर फॉर्म भरने की सलाह देते। तो आपने सबसे पहले प्रोस्पेक्टस का लिंक भी आपको मिल जाएगा, प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करना है, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बीए का आपने देखना है, उसके बाद ही आप आगे कंटिन्यू करें। तो एडमिशन जो है ओपन हो गए हैं इस कॉलेज में बीए बीएससी के लिए, लेकिन पीजी कोर्सेज के लिए। इसके अलावा आप जो है यहाँ से प्रोफेशनल कोर्सेज भी कर सकते हैं। BCA bachelor of computer application की यहाँ पर चालीस सीट्स है, जिसमें बीस सब्सिडाइज है और बीस नॉन सब्सिडाइज है। और बीसीए अगर आप यहाँ से करना चाहते हैं तो डेट ऑफ जो रजिस्ट्रेशन है आपकी वो दस सात से बीस सात तक है। और जो है मेरिट बेस पर ही बीए में जो है क्या होगा सिलेक्शन, सॉरी बीसीए में सिलेक्शन होगा। तो आप जो है दस से बीस तक इस कॉलेज में अप्लाई कर सकते हैं बीसीए के लिए। ठीक है, इसके अलावा इस कॉलेज में जो है बीसीए के साथ जो है यहाँ पर पीजीडीसीए भी है। तो बीसीए के कोर्स के साथ आपको जो है सब्सिडाइज कैटेगरी में मैंने आपको बता दिया बीस सीट्स है बीसीए बी बीसीए में बीस सब्सिडाइज है और बीस नॉन सब्सिडाइज है बीसीए में यहाँ पर। ठीक है, और जो क्राइटेरिया है जिन्होंने प्लस टू एचपी बोर्ड से किया है, आईसीएसई से, सीबीएसई से, वो एलिजिबल है और मेरिट बेस सिलेक्शन जो है होगा इसमें। ठीक है, इसके अलावा जो है यहाँ पर जो पीजीडीसीए के कोर्सेज भी रन किए जाते हैं, इनको इनमें सिलेक्शन जो है मेरिट बेस होगा, सब्सिडाइज सीट बीस, नॉन सब्सिडाइज सीट बीस। ठीक है, official कॉलेज information जो वेबसाइट है वहाँ से आपको पूरी एडमिशन प्रोसेस फी जो है मिल जाएगी। तो basis to admission to PGC PGDCA PGDCA में जो सिलेक्शन होगा वो भी मेरिट बेस पर होगा, प्लस टू की मेरिट बेस पर आपकी, तो आप जो है फिल करें, ये भी मेरिट बेस है। और जो फीस जो PGDCA में आपकी लगेगी, कैंडिडेट एडमिटेड टू सब्सिडाइज में जो आपकी फ़ीस लगेगी एनुअल, वो चौदह हज़ार रुपये हैं at the time of admission. इसके अलावा अन्य इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट्स मिल जाएगी। Thank you.